हेलो स्टूडेंट्स गुड मॉर्निंग बच्चों कैसे हो आप लोग अच्छे अभी हम लोग क्या कर रहे हैं वेंजन पढ़ रहे हैं है ना हम लोग क, ख, ग, ये तीन लेटर सीख लिए अभी आज हम एक और नया लेटर सीखेंगे जो की है ग, मैंने यहाँ पे जो लेटर लिखा है उसको क्या कहेंगे ग, क्या बोलना है ग, ध्यान से एक बार ग, ग, से ग, ये जो मैंने पिच्चर ड्रो किया है उसको क्या बोलेंगे ग, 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 इसका फर्स्ट लेटर कौन सा है ग, ग, से ग, गड़, गड़ से गड़ा, गड़ा मतलब पानी बने का बटका, ये है गड़ तो इदर भी फर्स्ट लेटर गड़ है और ये गड़ है इसमें भी फर्स्ट लेटर गड़ आता है तो ये है गड़, क्या पढ़ेंगे इसको गड़, ये है गड़, क्या से कर, क्या से कड़ा, क्या से कड़ियाद, कड़ियाद मतलब मगरमच, ठीक है, गर, गर से गड़, गर से क्या करेंगे, गर से गर, गर मतलब हाउस, और गर से गड़ा, मतलब पानी बने का मटका, गर से गड़ी, आप जो वाच पैनते हो, उसको क्या कहेंगे, गड़ी, तो उसे गर से गड़ी, ठीक है, तो आज हमारा नया लेटर ग, तो ग को हम लिखना सीखेंगे, तो सबसे पहले हम लोग अपनी वर्क बुक में लिखेंगे, उसके बार हम लोग अपनी नोट बुक में भी लिखेंगे हमारी वर्क बुक में गौसे घर लिखना है तो सबसे पहले आप लोगों को हिंदी की वर्क बुक ले लेनी है और फिर पेज नमबर 1550 ओपन कर लेना है वर्क बुक में हर बार की तरह लाइन बना लेंगे जो डॉट करके दिये हैं लेटर उसको पहले ट्रेस करेंगे और फिर खाली जगह पे हम लोग लिखेंगे ठीक है तो हमारे पेज नमबर 15 पे हमारा नया लेटर गह कौनसा लेटर है गह से गड़ी प्लॉक या वाच कुछ भी गह से गड़ी सामने वाले पेज पे घड़ा गह से घड़ा ठीक है तो अभी हम वर्क बुक में लिखना सिखेंगे उसके बाद नॉट बुक में तो वर्क बुक में कैसे लिखना है पहले जो डॉट है उसको ट्रेस करके लिख लेंगे उसके बाद खाली जगा में लिखेंगे हमारी वर्क बुक में ऐसे ही पांच लाइन बनी है उसमें से हम तीन ब्लु लाइन में लिखते हैं कैसे लिखना है, शुरू करते हैं, पहले फर्स्ट ग्ल्यू लाइन से एक कव बनाएंगे मिडल लाइन तक, फिर दूसरा कव बनाया मिडल लाइन से, और फिर वो कव घुमाते हुए, थोड़ा उपर तक लेके जाएंगे, पीछे स्टेंडिंग लाइन बना देंगे, उपर स्लिपिंग लाइन, बन गया गह, गह से गहर, एक बार फिर एक कव बनाएंगे, दूसरा कव उसको उपर तक लिया, आगे खेंच के उपर तक, फिर उसी को टच करते हुए स्टेंडिंग लाइन बना देंगे, उपर स्लिपिंग लाइन, बन गया गह, गह से गहर, फिर एक बार देखते हैं, एक कव बनाना है, फिर दूसरा कव बनाया, जिसको आगे तक खीच के, थोड़ा उपर लेना है, पीछे स्टेंडिंग लाइन के साथ जोइन्ट कर देना है, इधर टच करना है, दूसरा कव ज गया ग, ग से गडा, एक बार फिर देखो, एक कव, दूसरा कव, ये दूसरा कव बनाया, उसको थोड़ा आगे खीच लेना है, और थोड़ा उपर कर लेना है समझा रहा है उसके बाद इदर स्टेंडिंग लाइन के साथ जोइंट कर देते हैं और उपर स्लिपिंग लाइन तो बन गया गः गः से गड़ा फिर एक बार एक कव दूसरा कव अब दूसरा जो कव बनाया उसको थोड़ा उपर खीचना है साथ मिडल लाइन तक पूरा मिडल तक नहीं लेकर जैंगे बीच में आधे तक लेकर छोड़ देना है उसके साथ जोइंट करते हुए स्टेंडिंग लाइन उपर स्लिपिंग लाइन बन गया गः से गर एक कव फिर दूसरा कव पिछे स्टेंडिंग लाइन उपर स्लिपिंग लाइन बन गया ग, ग से गड़ी तो ऐसे ही डॉट को जोइंट करते हुए आप ट्रैस कर लोगे फिर उसके बार खाल स्पेस में लिखोगे ग से गर अभी हम लोग घर से घर नोट बुक में लिखेंगे तो नोट बुक में हर बार की तरह हमने लाइन बना लेनी है और फिर नोट बुक में कैसे लिखना है ध्यान इदर लिखना शुरू करेंगे पहले देखोगे फिर बुक में लिखोगे सबसे पहले एक कव बनाएंगे फिर दूसरा कव दूसरा कव जो लिया थोड़ा आगे तक मैंने खींचा है उसको जोइन करते हुए standing line उपर slipping line बन गया गः गह से गर एक बार फिर एक कव दूसरा कव दूसरा कव जो बनाते है उसको थोड़ा आगे खींच लेना है उसको जोइंट करते हुए standing line, उपर sleeping line, बन गया घर, घर से घर, एक बार फिर देखो, एक कव, फिर दूसरा कव, उसको थोड़ा आगी कीचा, standing line बनाई, उपर sleeping line बना गया, बन गया घर ऐसे ही पूरा line फिनिश कर लेंगे, फिर दूसरी line में भी लिखेंगे, एक कव, दूसरा कव, उसको आगे तक खीचना है, standing line के साथ जोइंट कर लेना है, उपर sleeping line, बन गया घर, घर से घर, फिर एक बार एक कव, दूसरा कव, standing line, के साथ जोइंट कर लेंगे, उपर sleeping line बना लेंगे, बन गया कव, एक बार फिर एक कव, दूसरा कव, standing line के साथ जोइंट किया, उपर sleeping line बनाई, बन गया कव, गह से कड़ा, फिर एक बार देखो, एक कव, फिर दूसरा कव, उसको आगे तक खीचा, उपर standing line, उपर sleeping line, तो बन गया, गह, गह से कड़ी, खड़ी, फिर एक बार, एक कव, दूसरा कव, उपर से पीछे एक, standing line, उपर sleeping line, बन गया, गह, गह से कड़ा, फिर एक बार, एक कव, उपर की लाइन से सुरू कर रहे हूं कव, वो ध्यान से, फिर दूसरा कव, पीछे, extending line, उपर, sleeping line, बन गया, गह, गह से कर, गह से घड़ा, गह से गड़ी, तो यह है हमारा आज का लिटर, गह, कैसे करना है, आप लोग आराम से सिखोगे, तो आजाएगा, पहले ट्रेस करके, जो वर्क बुक में दिया है, उसको करना, और फिर उसकी बाद, नॉट बुक में लिखेंगे, तो क्या बोलेंगे इस लेटर को, गह, क्या बोलेंगे, गह, एक बार फिर बोलेंगे, गह से घर, कर से कर, कर से कड़ा, कर से कड़ा,